आप सभी का बहुत बहुत welcome है हमारे यूट्यूब चैनल ओम ग्राफिक्स में। तो फ्रेंड्स, आज के इस ट्यूटोरियल में हम बात, बात करेंगे किसी भी वेडिंग फ़ोटो को अगर आपको रिटच करना हो, अगर आपको बैलेंस करना हो तो किस तरीके से कर सकते हैं। हमारे डिस्प्ले पे जो फ़ोटो देख रहे हैं एक ओरिजिनल फ़ोटो खींचा हुआ है और इसको हम एडिट करेंगे, बैलेंस करेंगे, किस तरीके से कर सकते हैं। हम एक एक ऑप्शन को हम आज बताने वाले हैं, तो हमारे साथ बने रहें वीडियो में। तो ये हमारे पास एक ओरिजिनल फ़ोटो है और इसको एडिट करेंगे। सबसे पहले तो हम इसका एक कॉपी बना लेते हैं कंट्रोल जे प्रेस करके। कीबोर्ड के बटन से आप कंट्रोल जे प्रेस कीजिएगा तो एक कॉपी बन जाएगा। ये कॉपी आपको बनाने का ज़रूरत नहीं है, ये हम इसलिए बनाए कि आपको लास्ट में आफ्टर बिफोर दिखाने का काम आएगा। तो ये मेरे पास ओरिजिनल फ़ोटो है और इसमें थोड़ा सा डार्क लग रहा है फ़ोटो। सबसे पहले तो हम इसको आ, लेवल चेक करेंगे और कर्व से हम इसमें थोड़ा सा लाइट बढ़ाएंगे। कर्व यूज करने के लिए कीबोर्ड के बटन से कंट्रोल एम प्रेस करना है। कीबोर्ड के बटन से कंट्रोल एम जब प्रेस कीजिएगा तो कर्व में चले जाइएगा, या फिर आप इमेज में जाएं, एडजस्ट में जाएं और यहाँ पे देखिए कर्व लिखा हुआ है, कर्व पे क्लिक करेंगे और ये जो पैराग्राफ दिख रहा है, ये पैराग्राफ यहाँ से देखिए इतना दूर ये दिया हुआ, तो आप अगर नीचे से पकड़ के थोड़ा सा ऊपर लेके जाते हैं तो इसमें देखिए थोड़ा लाइट एडजस्ट हो चुका है। मतलब फोटो मेरा पहले ऐसा था, ऐसा था और अभी ऐसा, तो मतलब थोड़ा सा कर्व का हम यूज किए तो इस तरीके का फोटो आ गया। अब हम इसमें लेवल का यूज करेंगे, कंट्रोल एल प्रेस करके हम लेवल को खोलेंगे। कंट्रोल एल से लेवल ओपन हो जाता है, कंट्रोल एल ये लेवल हो गया। या फिर आप इमेज में जाएं, एडजस्ट में जाएं और यहाँ से लेवल खोल लें। यहाँ देखिए लेवल है, ये लेवल खुल गया। लेवल को क्या करना है, सबसे पहले तो आप यहाँ से सबसे पहले यहाँ देखिए तीन चीज़ दिया हुआ है, इस चीज़ को ध्यान से देखिएगा, एक दो तीन। तो इसको आप थोड़ा सा आगे लेके जाए, बीच में हाईलाइट होता है तो आप इसको थोड़ा सा आगे बढ़ाएं और इसको जब कम कीजिएगा तो आपका जो डार्कन एरिया है वो कम हो जाएगा। मतलब कि जहाँ जहाँ ब्लैक दिख रहा है वो थोड़ा सा कम होते जाएगा। देखिए आप हमको अगर इतना कम कर दिए तो कम हो गया। तो आप अपने फ़ोटो के अनुसार आप कर सकते हैं। यहाँ से ओके किए, अब ये देखिए मेरे पास फ़ोटो बन के आ गया, इतना था अभी इतना है। अब क्या करना है, फ़ोटो में थोड़ा सा आप ब्रश का यूज कर लें। ब्रश का यूज करने के लिए आप कीबोर्ड के बटन से आप सिर्फ बी प्रेस कीजिएगा तो ब्रश आ जाएगा, या फिर आप यहाँ से इस वाले मेनू को ब्रश ले सकते हैं। ब्रश ले लिए, ब्रश का जो राउंड है, जो शेप्स है, उसको अगर छोटा बड़ा करना है, जो आपको गोल टाइप का जो दिख रहा है, तो आप माउस से अपोजिट क्लिक कीजिएगा तो ये आ जाएगा। आप यहाँ से इसको बड़ा छोटा कर सकते हैं। ये ठीक है, ये समझ गए। अब देखिए ब्रश चलाने का तरीका क्या होता है।
पहले तो फोटो को आप जूम कर लें जितना संभव हो सके, अब ब्रश चलाएं तो थोड़ा बढ़िया से चलेगा। ब्रश हम ले लिए। ब्रश लेने के बाद आपको कलर चूज करना है, तो कलर यहाँ पे आप पिक करना होता है, मतलब कि फेस का जहाँ पे आपको कलर सबसे बेस्ट लग रहा होगा वहाँ से आप कलर को पिक कर ले। जैसे यहाँ पे मेरा सबसे अच्छा लग रहा है तो यहाँ से पिक कर लिए, यहाँ अगर रहता तो हम यहाँ से पिक कर लेते, लेकिन ये डार्क है तो आपको जहाँ से दिख रहा है कि कलर मेरा सबसे बेस्ट है यहाँ पे, तो वहाँ से आप कलर को पिक कर सकते हैं। जैसे हमने यहाँ पे कलर को पिक कर लिया, ओके कर लिया, ठीक है। अब देखिए यहाँ समझने वाली बात यह है कि यह मोड है, मोड में आपको नॉर्मल रखना है, ओपासिटी और फ्लो होता है, तो ओपासिटी को आप लगभग लगभग बीस इक्कीस बाईस के आसपास रखिए, पच्चीस से ऊपर जाइएगा फोटो खराब होने लगेगा। फ्लो को भी आप उतना ही रखिए, बीस बाईस चौबीस, पच्चीस से ऊपर मत जाइएगा, नहीं तो फोटो धब्बा धब्बा। देखिए आपको दिखाते हैं हम पच्चीस के ऊपर लेके जाके, जैसे हम यहाँ पे साठ ले लिए, इसको भी बढ़ा लिए, और जब हम इसको चला रहे तो इस तरीके से मतलब लग रहा है कुछ फोटो पे रखा हुआ है, तो इस तरीके से आपको नहीं करना है। यहाँ पे जाना है, इसको आप लगभग बीस पच्चीस के आसपास रखिए, बीस रखिए, बाईस रखिए, उन्नीस रखिए, फोटो का पे डिपेंड करता है कि आप कितना रख सकते हैं, लेकिन पच्चीस से ऊपर ख़राब ही हो जाता है लगभग। इतना हम रख लिए बीस बाईस के आसपास। अब देखिए हम इसको थोड़ा थोड़ा इस तरीके से ब्रश का यूज कर लेंगे। देखिए इस तरीके से हम यूज करेंगे, यहाँ पे हो गया, इधर डार्कन एरिया है वहाँ पे हम कर लिए। इस तरीके से आपको धीरे धीरे करना है, ठीक है। और हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। फोटोशॉप में अगर कुछ भी सीखना हो तो हमें कमेंट करके बताएं, उस तरीके का ट्यूटोरियल हम लाने का कोशिश करेंगे। इस तरीके से आप धीरे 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 आप इसका ब्रश टूल से आप इस तरीके से इसका यूज कर सकते हैं। जहाँ जहाँ पे डार्क एरिया आपको दिख रहा है वहाँ वहाँ पे आप थोड़ा थोड़ा ब्रश अगर चला दें तो थोड़ा सा एडजस्ट हो जाता है, बैलेंस हो जाता है, ये ठीक है। अब आपके सिस्टम में अगर फिल्टर है तो आप फिल्टर का यूज कर सकते हैं। फिल्टर का यूज तो आपको सभी सभी को पता है। जैसे अगर फोटो में नॉइज है तो नोजी बेयर फिल्टर मारेंगे तो नॉइज थोड़ा सा ख़त्म हो जाता है। तो हम यहाँ से एक फ़िल्टर मेरे सिस्टम में इंस्टॉल है, अगर आपके पास नहीं है तो आप कहीं से परचेज कर सकते हैं, ऑनलाइन ऑफलाइन कहीं से भी परचेज कर लें। इंस्टॉल करना बहुत आसान है, हम अगले वाले वीडियो में बता देंगे फ़िल्टर इंस्टॉल कैसे किया जाता है। यहाँ से देखिए फ़िल्टर पे गए और इमेज में जाएंगे और मेरे पास दो फिल्टर है, एक का नाम है पोर्ट्रेचर और एक का नाम है नोजी बियर। तो हम सिर्फ नोजी बियर का ही यूज कर लेते हैं। बस हम ओके किया, यहाँ पे ओके कर लेंगे, ये ऑटोमेटिक सब ले लेता है। फोटो देखिएगा मेरा स्मूथ हो जाएगा, कुछ फोटो मेरा स्मूथ हो गया। पहले देखिए, पहले मेरा फोटो इस तरीके का था और अभी ऐसा, मतलब बहुत सारा चेंज हो चुका है इस फोटो में। आपको दिख रहा है ये फोटो कि कितना चेंज हुआ है, ठीक है।
फोटो मेरा लगभग लगभग चेंज हो गया। अब देखिए इसमें क्या है कि आप बैलेंस थोड़ा सा कर लें। बैलेंस करने के लिए कीबोर्ड के बटन से कंट्रोल बी प्रेस करेंगे या फिर आप इमेज में जाएं, एडजस्ट में जाएं और यहाँ पे देखिए आपको कलर बैलेंस लिखा हुआ है। आप यहाँ से कलर बैलेंस यहाँ पे हाईलाइट पे चल जाइए और आप थोड़ा सा येलो को ब्लू के तरफ लेके जाइएगा तो पिक्चर थोड़ा सा और दिखने लगेगा। तो ये यहाँ से ओके कर लिए, ये हो गया। अब इसका ब्राइटनेस और कंट्रास्ट हम देख लेते हैं। तो उसके लिए आपको कीबोर्ड के बटन से alt I A C press करना होगा। Alt I A C alt I A C press कीजिएगा तो ये आपको ब्राइटनेस और कंट्रास्ट का एक ऑप्शन आ जाता है। इसका हालांकि हम फोटो में यूज नहीं है, अभी मेरा बैलेंस ठीक हो गया है, लेकिन हम आपको बता देते हैं कि अगर कभी ज़रूरत पड़े तो आप यहाँ से देख सकते हैं। तो इसको हम देखिए जब बढ़ाते हैं तो इतना बढ़ जाता है, कंट्रास्ट को कम करते हैं तो इस तरीके से आप कर सकते हैं। हमारा फोटो अभी ठीक ठाक है इसलिए हम इसका यूज नहीं करेंगे, ठीक है। अब देखिए हम एक सेलेक्टिव कलर है उसका हम यूज करना बताते हैं आपको। सेलेक्टिव कलर यूज करने के लिए alt I A S alt I A S keyboard का शॉर्टकट की है। और इमेज में जाएंगे, एडजस्ट में जाएंगे और यहाँ पे देखिए सेलेक्टिव कलर लिखा हुआ है, लेकिन उसके बगल में शॉर्टकट की लिखा हुआ नहीं रहता। तो मुख्य मुख्य जो यूज है उसका शॉर्टकट की बगल में दर्शाया हुआ है, बाकी आपको याद करना होगा। तो इसका शॉर्टकट की होता है alt I A C, alt I A sorry alt I A S, alt I A S से सेलेक्टिव कलर ओपन हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पे क्या है, यहाँ पे कलर दिया हुआ है। कलर दिया हुआ है तो मतलब कि यहाँ पे देखिए रेड है, ब्लू है, येलो है, इस तरीके का सारा कलर दिया हुआ है। तो इसका मुख्य रूप से आप मान लीजिए तो मोटा मोटी एक चीज़ की अगर हम यहाँ से रेड लेते हैं, रेड लिए और रेड को हम इधर जब माइनस के सॉरी बढ़ाएंगे रेड को, तो ये फोटो मेरा जहाँ जहाँ पे रेड एरिया है वो थोड़ा सा डार्क हो जाएगा। आप फोटो में ध्यान से देखिएगा, हम जब कम किए तो फोटो में जहाँ जहाँ रेड था वो ख़त्म हो गया, और जब हम इसको बढ़ाएं तो जहाँ जहाँ रेड ज़्यादा था तो आपको इसका यूज इसीलिए यूज मतलब कि जहाँ जो सेलेक्टिव कलर का मतलब यही हो कि हम कोई भी कलर को सेलेक्ट किया और उसको हम थोड़ा सा डार्क कर दिए, ये कर दिए, वो कर दिए, बस वही होता है। इसको हम थोड़ा सा कम कर लिए। अब देखिए यहाँ से आप पीला लीजिए, येलो, और इसको आप थोड़ा सा कम कीजिए। अब यहाँ से ब्लैक ले लेते हैं, ब्लैक ब्लैक को अगर हम थोड़ा सा कम करते हैं, देखिए जहाँ जहाँ ब्लैक एरिया है वहाँ पे ये काम करेगा, तो हम ब्लैक को थोड़ा सा कम कर लेते हैं। चलिए ठीक है, यहाँ पे अब देखिए फोटो मेरा बिल्कुल आ, समझ जाइए कि ये मेरा फोटो पूरा फिनिशिंग हो चुका है। अगर इसमें कुछ और अगर आपको जानकारी लेना है तो हमारे साथ वीडियो में आगे बढ़ सकते हैं या फिर आप यहाँ से वीडियो बंद कर सकते हैं। हम इसमें कुछ कुछ ये चीज़ बताएंगे, जैसे आप लिपस्टिक है, लिपस्टिक का अगर कलर चेंज करना है तो किस तरीके से कर सकते हैं, इसको डीप करना है तो किस तरीके से कर सकते हैं। हम इसी ट्यूटोरियल में हम आपको बता देंगे। अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो हमारे वीडियो को पे बने रहें या फिर आप स्किप कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं, ये लिप का कलर अगर आपको चेंज करना हो तो किस तरीके से कर सकते हैं। सबसे पहला ऑप्शन तो आप इसको सेलेक्ट करके कर सकते हैं। सेलेक्ट करके माने कि आप पेन टूल से इसको सेलेक्ट कर लीजिए। दो तीन तरीका है, ये सबसे साधारण तरीका है कि आप इस तरीके से आप थोड़ा आराम से इसका सिलेक्शन बनाइएगा। ये पेन टूल है, पेन टूल से आप इसको सेलेक्ट कर लें, फैदर मार दे, अपोजिट क्लिक कीजिएगा, फैदर मारिए तीन परसेंट तीन परसेंट ओके, ठीक है। अब कीबोर्ड के बटन से कंट्रोल you press कीजिए, control U control U press कीजिए। अब यहाँ से ह्यू है, सैचुरेशन है, लाइटनेस है। तो हम देखिए जब इधर इस तरीके का हम इधर लेके जाते हैं तो इधर चेंज हो गया, इस तरीके का हम इधर लेके जाते हैं तो इधर चेंज हो गया। मतलब ये आप लिप का कलर यहाँ से चेंज कर सकते हैं, ठीक है। देखिए इस तरीके से भी आप कर सकते हैं। मतलब पहले मेरा फोटो इस तरीके का था और अभी ऐसा है, मतलब बहुत सारा चेंज हो चुका है। तो आप लिप का कलर यहाँ से चेंज कर सकते हैं। ये तो हुआ फर्स्ट चीज़। दूसरी चीज़ इसमें बताते हैं क्या है, ये तो आप कर सकते हैं। दूसरी चीज़ ये है कि अगर हम इसको और डार्क करना चाहते हैं तब किस तरीके से कर सकते हैं। अगर और डार्क करना है तो सबसे पहले आप इसको यहाँ से एक लेयर बना लें। एक लेयर बनाने के बाद यहाँ से आप पेन ब्रश टूल को ले लें, ओपासिटी और फ्लो को हंड्रेड हंड्रेड कर लें और यहाँ से आप कलर ले लें इस तरीके का रेड कलर, ओके किए, और यहाँ से हम इस तरीके से इसको पेंट कर देंगे। आपको लग रहा होगा कि ये ख़राब हो चुका है, लेकिन अभी ध्यान से देखिए इसमें क्या होने वाला है। ये देखिए इस तरीके से हमने पेंट कर लिया फोटो को, और पेंट करने के बाद यहाँ देखिए एक ब्लेंडिंग ऑप्शन होता है, यहाँ से आप इसका चेंज करेंगे इस तरीके से। देखिए जैसे हमने यहाँ पे ओवरले किया तो इस तरीके का हुआ, सॉफ्ट लाइट किया तो इस तरीके का हुआ। मतलब कि मोटा मोटी मान के चलिए कि पहले मेरा इस तरीके का था और अभी आप अब देखिए यहाँ पे कुछ एक्स्ट्रा पार्ट्स भी कलर हो चुका है। तो आप यहाँ से इरेजर टूल से आप यहाँ से इसको इरेज कर सकते हैं। देखिए इस तरीके से आप इसको इरेज कर दीजिए, क्योंकि ये एक नया लेयर में बना हुआ है इसलिए आप इसको इरेज कर सकते हैं। तो देखिए कितना डार्क हो गया ये लिपस्टिक। आप देखिए ये ज़्यादा कुछ नहीं डार्क हो गया, मतलब कि जितना होना चाहिए उससे ज़्यादा हो गया ओवर। तो आप इसका ओपेसिटी को कम कर लीजिए। देखिए इस तरीके से ओपेसिटी को जब आप कम कीजिएगा तो ये धीरे धीरे कम होते चला जाएगा।
तो ये हम कुछ कुछ एक्स्ट्रा चीज़ इसलिए बता देते हैं कि आ, किसी किसी को अगर कुछ एक्स्ट्रा चीज़ सीखना हो तो आप सीख सकते हैं। ऐसे अगर फोटोशॉप में कुछ भी सीखना हो, कोई भी ट्रिक का जानकारी लेना हो, हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं, हम उस टाइप का ट्यूटोरियल ज़रूर लेके आएंगे। हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, कुछ ना कुछ ज़रूर सीखने को मिलेगा। तो आज तक के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।